So guys, मैंने अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था कि किस तरह हम लोग एक VPS बना सकते हैं, क्या होता है VPS, किस तरह बना सकते हैं तो नहीं बताया था मैंने, वह मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताया था कि VPS क्या होता है और जो उसके high level concept से वो बताया अब मैं आपर एक बात बताता हूँ आप लोगो को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो कि आपको 100 डॉलर दिलवाएगा डिजिटल ओशन पर अगर आप लोग अपना कार्ड एड़ करेंगे तो आप लोग को बिल्कुल कुछ देनी की ज़रूरत नहीं है सिंप्ली आपको नीचे जाना है डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करना है साइन अप करना है 100 डॉलर आपके हो जाएंगे डिजिटल ओशन क्रेडिट के रूप में मुझे नहीं पता डिजिटल ओशन ये ओफर कब तक देगा इसलिए मैं चाता हूँ जल्दी सब लोग इसका फाइदा उठाएं कभी भी ओफर बन किया जा सकता है इसलिए मैं चाता हूँ कि आप लोग फाइदा उठाएं बहुत सारे लोग ये पूछ रहा है कि या डिजिटल ओशन से मैंने पैसे वैसे लिये हैं कुछ ये सब करने के लिए ओविसली नॉट यार डिजिटल ओशन एक अच्छी सर्वीस है बिल्कुल गूगल की तरह जिस तरह लोग गूगल रेकमेंड करते हैं उसी तरह मैं डिजिटल ओशन आप लोग कर रेकमेंड कर रहा हूँ अगर आप लोग करना चाते हैं यूज वीपीएस अगर आप लोग करना चाते हैं आउनलाइन अपनी वेबसाइट को होस्ट क्यों करना चाहिए मैंने अपने पहले वीडियो में अल्रेडी बता रहा है तो ये तो सवाल नहीं होना चाहिए अपकी डिटलोशन क्या है क्यों है इनकी support team बहुत अच्छी है अगर आप लोग इनको पूछेंगे connect करके तो ये बहुत जल्दी कर रखी है और हलां कि मेरी strategies change होती रहती है मैं क्या चीज़ कब कहा और कैसे deploy करूँ लेकिन जनरली मैं इसको use करता हूँ अच्छी service है चलो अब आगे बढ़ते हैं क्या करना है एक बार आप description में जाकर sign up कर दोगे तो आप लोग कोई console दीखेगा अब ये process में आप लोग करके नहीं दिखाऊंगा क्यों मुझे बताएगी सब लोग description में जाके digitalocean.com पर कम से कम account तो बना ही लेंगे तो उसमें तो आप लोग कोई problem नहीं होनी चाहिए बस आप एक चीज़ का धिहान रखना नीचे description से link लें तब ही आपको 100$ मिलेंगे वरना नहीं मिलेंगे ठीक है तो मैं चाता हूँ कि इस offer का आप लोग प्रियोग करेंगे अब यहाँ पर get started video droplet पे click करेंगे हम लोग अब ये droplet क्या होता है मैंने आप लोग को अपने VPS के tutorial में बताया कि एक virtual private server क्या होता है server कुछ नहीं है simply एक computer है cloud पे जो की रखा हुआ है अब cloud पे computer रखा हुआ है उसको हम SSH की मज़द से connect करेंगे और इस पे कुछ command execute करेंगे उस पे अपनी website को deploy करेंगे और एक बार हमने अपनी website को उस पे deploy कर लिया तो हमारी users उसको देख सकते हैं अब क्योंकि ये computer बिल्कुल हमारा है हम इस पे कितनी भी website deploy कर सकते हैं हलाकि कितना traffic आ रहा है हमारी website पे उसके इसाब से हमको सारी चीज़े manage करनी पड़ेंगी तो शुरू कहां से करना है तो मैंने create droplet पे क्लिक किया तो मुझे आपर मिल गए distributions, container और यह वो बहुत चीज़े फ़लाना डिमा का आ गही है आप लोग distribution में ही रहें और Ubuntu का इस्तेमाल करें Ubuntu 18 का जो latest version है उसका इस्तेमाल करें अगर आप लोग को नहीं पता यह सब चीज़े क्या है इसके बाद कुछ नहीं करना आपको सब कुछ ऐसे छोड़ देना है डेटा सेंटर रेजिजन आप New York सेलेट कर लें बैंगलोड सेलेक्ट भी कर सकते हैं अगर आप लोग इंडिया में है आपके users इंडिया में रहेंगे तो बैंगलोड कर लेंगे इसके बाद मैं आपर, मैं लिख दूँगा है आपर Code with Harry Tutorial आप लोग अपनी website का नाम डाल दें या फिर आप लोग जिस भी तरह इस droplet को यानि कि इस computer को जो कि आपके cloud पर रखा हुए identify करना चाहते है वो नाम आप लोग डालने create पर क्लिक करना इसके बाद एक बाद आपने create पर क्लिक किया तो आपकी जो है droplet बनना तयार हो जाएगी यह थोड़ा time लेता है कभी-कभी लेकिन जल्दी हो जाता है जल्दा time लेता है अब अपने digital auction अकाउंट से आपने जो भी email आईडी डाली होगी उस पर एक mail जाएगा कि भाई आपकी ड्रॉपलेट बन चुकी है यह पासवर्ड है ऐसे से जो है सारा हिसाब किताब है तो आप लोग को करना क्या है उसको पासवर्ड को change करना पड़ेगा पहले login पर यह इनका rule है तो वो rule हमें follow करना पड़ेगा तो मुझे एक IP address मिल गया यह मेरी मशीन का IP address हो मुझे एक mail आया होगा जिसमें मेरा username और मेरा password मुझे मिल जाएगा तो मैं अभी अपना mail चेक करूँगा और वापस आउँगा फिर तो यह जो मेरा mail है इसमें इन्होंने देखो भेज दी सारी details IP address में copy कर लूँगा IP address root और password मुझे दिया हुआ है अब मैं अपनी machine से connect कैसे करूँ मैं आप लोग को बताता हूँ आप लोग यहाँ पर जाएंगे तीन बिंदू दिख रहे हैं आपको इस पर click करें इसी के साथ आप लोग को करना क्या है access console करना इससे क्या होगा आप अपने computer को directly access कर पाएंगे अब बहुत सारे अलग तरीके बताई जाते हैं जैसे की पटी होता है उसी के साथ साथ आपका directly अगर आप Linux में तो SSH कर सकते हैं machine में वो सारी चीज़े भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप लोग एक basic minimal तरीके से काम करना चाते हैं तो आप लोग यहाँ पर root लिखें और root क्या था मेरा username था यहाँ पर उसी के साथ साथ आप लोगो क्या करना है यहाँ पर password अपना जो है यह step थोड़ी important है आप ध्यान दें कि एक बर हमने password डाला फिर वापस हमको वही password फिर से डालना है यानि कि जो copy किया था पेस्ट किया enter अब आप अपना नया password चुनेंगे तो कुछ लोग क्या करते हैं नया password टाइप करने लग जाते हैं current वाले section में और फिर कहते हैं कि काम नहीं कर रहा है ज़रूरत है कम से कम लंबा password बनाए अपना जो कि आप लोगों के लिए आजसान रहा है remember करने के लिए लेकिन कोई अगला अगर आपको attack देने की कोशिश करे तो वो कुछ ना कर पाए मैं आ चुका हूँ अपने machine के अंदर तो यह जो terminal है यह वही Ubuntu का terminal है जो की मेरे computer पे ह क्या क्या होते हैं देखो ls command क्या करता है directory को list कर देता है जहां पर भी आप हो कहां पर आप हो यह जानने के लिए आप pwd command का इस्तेमाल करते हो pwd होता है present working directory उसी के साथ साथ आपको यहां पर बताता है slash root में आप हो अभी तो यह दो command आप लिख लो किसी copy में अगर आप ल कर देता हूँ तो मैं कह रहा हूँ कि मुझे computer के बिल्कुल root पे ले जाओ root मतलब computer के बिल्कुल शुरू में जैसे मेरी c drive होती है ना बिल्कुल वहान ले जाओ enter बारूँगा अब pwd करूँगा तो यह कह रहा है आप बिल्कुल computer के शुरू में आ चुके हो यानि कि जहां स करके देख लिया क्या क्या मुझे यहाँ पर मिल रहा है अब यहाँ पर मैं आप लोग को अभी सिर्फ इन तीन कमांड के बारे में बताऊंगा cd के साथ साथ एक और चीज़ बताता हूँ मैं अगर मालनो मैं cd करता हूँ home के अंदर तो मैं obviously बाते हैं home के अंदर चला जाऊँगा रहना चाहते हैं कि मुझे यहीं से आगे लेकर जाओ या फिर एक कदम पीछे से आगे लेकर जाओ तो आप cd करके उसके बाद आप कुछ भी लिख सकते हैं से प्रॉक लिख सकता था मैं जब मैं अपने home के अंदर था लेकिन अभी इतना आप लोग सिखेंगा आप लोग इतना काफी है अभी के लिए इतना काफी है अब लोग को सब कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है हम लोग सिर्फ इतना जानेंगे कि हम अपनी websites host कर पाएं और अपने पैसे बचा पाएं जो कि हम go daddy वगरा जैसी companies को देते हैं और एक website के अलग-अलग websites के अलग-अलग पैसे देते हैं वो हम ना करें उस चीज़ से बचने के लिए मैं चाहता हूं कि आप लोग यह सीखें अब यहाँ पर देखो मैं क्या करूंगा initial server setup की बात करूंगा अब यह initial server setup क्या है देखो अभी हम root से login है root क्या होता है root एक ऐसा user है जो कि कुछ भी कर सकता है इस computer में इस computer के स कुछ भी कर सकता है कोई भी फाइल डिलीट कर सकता है कोई भी program installer install कर सकता है किसे भी यूजर को भगा सकता है कुछ भी कर सकता है root इसलिए मैं नहीं चाहता कि मैं root user से काम करूँ, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि मैं accidentally कोई command यहापर चला दूँ और कुछ उल्टा सीधा हो जाए, मेरी website डाउन हो जाए, और मेरे users परशान हो, मैं नहीं चाहता यह सब चीजे, इसलिए मैं क्या करूँगा, एक नया user बनाओगा, मै इसका hostname है, root जो है, user at the rate hostname, ठीक है, अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक नया user add करूँगा, उसके लिए आप लोग को क्या लिखना है, आप लोग को लिखना है, add user space user का नाम, मैं user का नम Harry दे रहा हूँ, तो add user Harry करने से, एक नया user add हो चुका है, इसने उसकी home directory बना द मैं वापस से मैंने Harry रख दिया, यह कह रहा है कि अपना full name बताओ, और सब चीज़े बताओ, तो मैं इसको enter enter मारके blank भी कर सकता हूँ, मैं ज़्यादा चीज़े details नहीं देना चाता, ठीक है, मेरा user बन चुका है, अब मैं क्या करूँगा, अब मैं कहूँगा, इस Harry को वो सा pseudo user, pseudo ही क्या होता है, pseudo होता है, हमारा advanced privilege जो की root के पास होता है, तो pseudo user जो होता है, वो root जो करता है, वो कर सकता है, ठीक है, तो pseudo यह होता है, तो मैं आशा करता है, समझ में आया होगा आप लोग को, बस आप यह समझ लो, root जो होता है, वो कुछ भी कर सकता है, लेकिन जो normal user है वो sudo लगा के root बन सकता है तो मैं sudo वाले command बहुत carefully execute करूँगा और बाखी मैं कुछ भी करता रहा हूँ इस computer पर क्योंकि मैं sudo नहीं हूँ मैं बात कर रहा हूँ तब कि जब मैं heady से login करूँगा पि मैं रूट से login किया हुआ है ठीक है चलो बढ़िया user mod minus ag sudo heady एक user बन गया heady नाम का अब बात करते हैं तो इसी firewall के बारे में कि ये firewall क्या होती है देखो आपके computer पर कोई भी connect कर सकता है मैं चाहता हूँ कि कोई भी connect करे to be very honest मैं नहीं चाहता हूँ कि इसको private रखो मैं computer को मैं चाहता हूँ कि लोग आए मेरी website पे मेरी website देखें कोई भी www.codewithherry.com पे आए तो मेरी videos देखें मेरे मेरा काम देखें फिर मानलो मैं कोई चीज बेच रहा हूँ मानलो flipcard.com मैं मैं समान बेच रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ लोग आएं समान देखें खरीदें, order place करें तो मैं भगाना नहीं जाता उनको तो मैं क्या करूँगा कुछ apps को allow करूँगा अपनी firewall से लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता कि कोई भी user आके कुछ भी करके चला जाए मेरे computer में या फिर किसी भी port पर connect कर जाए तो मैं क्या करूँगा एक firewall खड़ी कर दूँगा एक दिवार खड़ी कर दूँगा मैं कहूँगा भाई इस दिवार से एक scenic खड़ा कर दूँगा दिवार मत कहो उसको दिवार और scenic कहो वो एक दिवार है, scenic मेरा दिवार की तरह काम कर रहा है तो UFW वो सैनिक है, UFW क्या है, फायर वॉल है, वो एक सैनिक है, जो कि देखेगा पहले, अगर वो चीज सही है, तब उसको अंदर भेजेगा, वनना नहीं भेजेगा, तो यह मेरा सिपाई है, UFW, तो UFW सिपाई को मैं सबसे पहले देखूँगा, कि कौन-कौन सी मेरी पर लॉग इन कर रहे हो, तो यह आपको, UFW स्टेटस, अब मैं कमांड के बारे में आप लोग को बताता हूँ, तो यह कह रहा है कि, UFW स्टेटस जो है, आपका इनेक्टिव है भी, ठीक है, UFW, आपने फायर वॉल जो है, यूज नहीं कर रखिये, ठीक है, तो मैं UFW ए अपलिस्ट से मैंने देखा कि कौन-कौन सी अप्लिकेशन अविलेबल है मेरी पास, ठीक है, उसके बाद मैंने UFW स्टेटस देखा, मेरा UFW स्टेटस इनेक्टिव था, यानि कि सैनिक मौजूद नहीं है, तो मैं कहूँगा, भाई, मेरे सैनिक आ जाओ, तो उसका कमांड होता है, UFW Enable, लेकिन उससे पहले मैं Allow करूँगा, मैं कहूँगा सैनिक को पहले ये बताओंगा, कि जो Open SSH है, जो मेरा Open SSH है, भाई, इसको Allow कर देना, ठीक है, Allow Open SSH, Rule Update हो गया मेरा, अब मैं कहूँगा, UFW Enable, मैं कहूँगा, भाई, अब UFW को मैं Enable कर रहा हूँ, मैं UFW status करूँगा, अगर, तो यहां पर दे कोई कह रहा है, Open SSH को आपने Allow किया हुगा, Open SSH को क्यों Allow करना है, क्योंकि मैं Connect, मैं ही Connect नहीं कर पहूँगा, फिर सैनिक मुझे ही भगा देगा, तो यह तो बड़ी अजीब सी बात हो जाएगी, तो मैं चाहता हूँ, सैनिक कम बताना यह Analogies आपको कैसी लग रही है, अगर आप लोग ने कमेंट नहीं किया, तो मैं फिर भाई बड़ी पढ़ाना स्टार्ट कर दूँगा, यह Analogies खतम कर दूँगा, तो मुझे जरूर कमेंट में बताना, और अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, मैंने अपनी Firewall को Enable कर दिया, उसी के साथ सथ अब मैं UCW status check किया मैंने, मैं कर सकता हूं, ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, मैं Login कर सकता हूं, Harry के तोरपे, Harry नाम से Login कर सकता हूं, और उसके बाद मैं क्या करूँगा, अपने computer में Harry के उससे Login करूँगा, मैं नहीं करूंगा login, Root के उससे, Route के is खाता हूं वापस से और इसने मुझे दूसा इas καंशोल यहां पर दे दिया है और में यहां पर जाता और मैं Harry123 मैंने पासवर्ड अपना साही से डाला है इस बार, तो यार मेरा पासवर्ड Harry था यार, मैंने पता नहीं क्यों Harry123 लिगा, anyways, Harry, Harry पासवर्ड था मेरा, अब मैं Harry के तोर पे लॉग इन हो चुका हूँ, अब मैं आपर जो काम करूँगा, वो Harry यूजर से करूँगा यारिन कि production server के साथ काम करें, production servers वो होते हैं जिस पर आपकी website खड़ी हुई है, और लोग जो हैं उस पर आकर इस्तिमाल कर रहे हैं उस service को, आपकी कोई भी website हो, तो अब हम जो भी काम करेंगे, वो यहाँ पर हम इस से करेंगे, Harry user से करेंगे, तो कोई गया भी रहा है कि, to run command as administrator, use sudo command, तो यह कह रहा है कि sudo लगागे, आप कुछ भी command चला सकते हो, लेकिन by default आप जो Harry हो, आप मालिक नहीं हो, मालिक बनना है आपको, तो आप sudo लगा लेना, ठीक है, तो मैं आचा करता हूँ यह सब चीज़े आप लोगों समझ में आयोंगे, अगले वीडियो में ह यहाँ पर add होगा, अगर आप लोग ने इस वीडियो का भी तक लाइक नहीं किया है, तो लाइक करना, और उसी के साथ-साथ मुझे comment section में जरूर बताना अगर आप लोगों को मिल गया है, 100$ का credit, ताकि आप और लोगों को बता दो कि 100$ का credit मिल गया है, क्योंकि काफी लोग कि आप लोगों को free में मिलेगा, कोई पैसे आपकी नहीं जाएंगे, और यार अगर मान लोग आपको डर लग रहा है card add करने में, 5$ दे दो ना digital option को, आप लोग कितनी पैसे खर्च करते हो, अपनी पढ़ाई पे और कुछ चीज अगर positively जा रही है, आपकी जेब से, तो मैं अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.